मेडिकल Nurses Hub नए वीडियो के साथ स्वागत है आप सभी का इस चैनल पर। मेरा नाम है कीर्ति। आज हम बात करने वाले हैं Ct Value की RT PCR जो टेस्ट होता है उसमें नॉर्मल Ct Value क्या रहती है और कोविड नाइन्टीन में Ct Value क्या बताई जाएगी जिससे आपको पता चलेगा आप पॉजिटिव हैं या निगेटिव, और Ct Value CT score से किस तरीके से अलग है। दोनों चीज़ें आपकी इस वीडियो में क्लियर हो जाएंगी। तो इवन जिन लोगों से रिपोर्ट यदि इनकेस आपने अपना टेस्ट करवाया और आपको समझ में नहीं आता है कि आपकी रिपोर्ट में क्या आया है, तो यहाँ पे आपको मैं नॉर्मल जो बेसिक टेस्ट हो रहा है अभी एट प्रेजेंट RT PCR test, तो उसके बारे में आपको थोड़ा सा नॉलेज ज़रूर रहेगा। इवन जो लोग मेडिकल फील्ड से रिलेट भी नहीं करते हैं उनको भी ये टेस्ट इजीली समझ में आ जाएंगे कि CT score क्या है, Ct Value क्या है। दोनों चीज़ें डिफरेंट हैं, दोनों चीज़ें बिल्कुल भी सेम नहीं हैं, क्योंकि Ct Value आपकी बॉडी में इन्फेक्शन है या नहीं इस चीज़ को कंफर्म करेगा, और CT score आपकी बॉडी में जो लंग्स में इन्फेक्शन हुआ है वो कितनी सीवियर कैटेगरी तक पहुंचा है। तो दोनों चीज़ें अलग-अलग हैं। वीडियो में एंड तक जरूर बने रहें। जो लोग चैनल पर नए हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। तो यहाँ पर सबसे पहले हम बात करेंगे कि RT PCR क्या है, then Ct Value इसमें किस तरीके से पता चलेगी और CT score क्या है। तो CT score को ऑलरेडी मैं एक सेपरेट वीडियो के थ्रू समझा चुकी हूँ, बट यहाँ पर आपको एक शॉर्ट फॉर्म में ज़रूर बताऊंगी कि यदि आप अपना HRCT या फिर CT scanning करवाते हैं तो किस तरीके से आपको पता चलेगा कि आपके लंग्स में कितना सीवियर इन्फेक्शन है। यहाँ पर हमें बिल्कुल भी नहीं कहेंगे कि CT score आपका ज़्यादा आया है तो आपके लंग्स डैमेज हुए हैं। यहाँ पर लंग्स डैमेज नहीं होना माना जाता है, यहाँ पर माना जाता है कि आपके लंग्स कितने परसेंट इन्फेक्टेड हैं। तो चलिए यहाँ पर हम स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले बात करेंगे RT PCR test की कि RT PCR test है क्या। तो RT PCR का जो फुल फॉर्म होता है वो होता है reverse transcription polymerase chain reaction. तो इसका नाम यही क्यों रखा गया रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन, that means कि जो ह्यूमन बॉडी होती है, मैं आपको एक बार पहले भी बता चुकी हूँ कि ह्यूमन बॉडी का जो जेनेटिक मटेरियल होता है वो क्या होता है, डीएनए। बट जो कोविड नाइन्टीन वायरस है, कोरोना वायरस है, सार्स कोविड सेकेंड वायरस है, इसका जेनेटिक मटेरियल आरएनए है। तो इंडिया में इवन ऑल ओवर वर्ल्ड में ऐसी कोई भी टेक्निक नहीं है जिससे डायरेक्ट बॉडी में हमारी आरएनए को फाइंड आउट किया जा सके। डीएनए को फाइंड आउट करने की टेक्निक है हमारे पास, तो इसीलिए जो आरएनए है इसको आरएनए डीएनए टू आरएनए को कन्वर्जन किया जाता है जब, तो हमारे पास डीएनए को फाइंड आउट करने के लिए टेक्नोलॉजी है बट आरएनए के लिए नहीं है। तो जब डीएनए को आरएनए में कन्वर्जन किया जाता है तो वो प्रोसेस कहलाती है ट्रांसक्रिप्शन। ये प्रोसेस आपने बायोकेमिस्ट्री में इलेवेंथ ट्वेल्थ में टेंथ के बच्चों ने भी पढ़ी है कि जब हम डीएनए को आरएनए में कन्वर्ट करते हैं तो प्रोसेस क्या कहलाती है, ट्रांसक्रिप्शन। बट अगेन आरएनए को डीएनए में कन्वर्ट किया जाता है तो ये प्रोसेस कहलाती है रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन। तो हमारे पास क्या है, डीएनए को फाइंड आउट करने की टेक्निक है बट आरएनए को फाइंड आउट करने की टेक्निक नहीं है।
तो यहाँ पर जो RT PCR test होता है तो इसमें क्या किया जाता है, किसकी एक Ct Value होती है, Ct Value. तो Ct Value के द्वारा यहाँ पर पता किया जाता है, सीटी का मतलब होता है यहाँ पर साइकिल थ्रेशोल्ड। साइकिल थ्रेशोल्ड जो वैल्यू होती है इसको फाइंड आउट करने के लिए RT PCR test की एक जो वैल्यू दी जाती है उसको कहते हैं Ct Value. तो इसमें जो Ct Value का मतलब होता है कि जो हमारी बॉडी का डीएनए है इसको आरएनए में कन्वर्ट किया गया, फिर देन अगेन जो आरएनए एंटर हुआ है हमारी बॉडी में उस आरएनए को डीएनए में जब कन्वर्ट किया जाता है रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन, तो कितनी साइकिल घुमाने के बाद, जैसे कि आप इस चीज़ से समझ सकते हैं कि चक्की में कितनी देर तक पहले जब भी कोई भी चक्की हो या फिर कोई भी जूसर आप ले लीजिए कि आप उसको घुमाते हैं, जितना ज़्यादा घुमाएंगे उतना ज़्यादा आपको जूस मिलेगा, यदि कोई भी फ्रूट में जूस है तो in case, right. Same thing यहाँ पर वही है कि जब आरएनए को डीएनए में कन्वर्ट किया जा रहा है इस आरएनए को, क्योंकि ये सिंगल स्टैंडर्ड चेन होती है, तो इसको इस आरएनए को डीएनए में कन्वर्ट किया जा रहा है, तो ये प्रोसेस क्या कहलाती है, रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन। पहले डीएनए को आरएनए में कन्वर्ट किया गया, फिर उसी आरएनए को डीएनए में कन्वर्ट किया गया, तो ये रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन की जो प्रोसेस होती है तो इसमें कितनी साइकिल घुमाने के बाद है जो वायरल लोड का पता चलता है, तो वो वैल्यू क्या कहलाती है, Ct Value. किस नाम से जानते हैं हम उसको, Ct Value. क्योंकि हमारे पास ऐसी टेक्निक नहीं है जिससे हम क्या पता कर सकें कि कितना आरएनए है, तो पहले ह्यूमन बॉडी में जो डीएनए है इसको आरएनए में कन्वर्ट किया जाता है, फिर इसी आरएनए को अगेन देन डीएनए में कन्वर्ट किया जाता है, तो प्रोसेस कहलाती है रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन प्रोसेस। तो इस रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन प्रोसेस में कितनी साइकिल घुमाने के बाद है जो वैल्यू पता चलता है, वायरल लोड पता चलता है, तो वो वैल्यू कहलाती है Ct Value. और according to ICMR, Indian Council of Medical Research, जिसकी स्थापना 1911 में हुई थी, उसके अकॉर्डिंग यदि Ct Value आपकी RT PCR test में Ct Value 35 से कम आती है, बिलो 35 आती है, that means you are positive. यदि Ct Value आपकी 35 से कम आती है, इसका मतलब आप लोग क्या हैं, पॉजिटिव हैं। तो ये Ct Value है ना कि सीटी स्कोर है। सीटी स्कोर की हाईएस्ट स्कोरिंग होती है 25। यहाँ पर कहा गया है कि यदि आपका RT PCR test होता है और उसमें आपकी Ct Value जो साइकिल थ्रेशोल्ड वैल्यू है ये 35 से नीचे आती है, 35 से कम आती है, that means you are positive. हाँ, ये वैल्यू है जो आईसीएमआर ने दी है, बट हम बात करें अलग अलग लैब की, जितने भी लेबोरेटरी है इंडिया में, तो उनकी दो तीन पॉइंट ऊपर नीचे वो वैल्यू बताते हैं। तो जब भी आप अपने टेस्ट करवाने जाएं तो आपको अपनी कट ऑफ ज़रूर पूछना है कि आपके यहाँ का जो CT Value दी गई है कि थर्टी फाइव है, तो जो मेरी वैल्यू है, पेशेंट की वैल्यू है, वो कितनी आई है वो भी मुझे ज़रूर बताएं। इस तरीके से आप अपनी रिपोर्ट्स को देख सकते हैं। और इवन जो आप रिपोर्ट चेक करते हैं तो उसमें रिमार्क में बताया भी जाता है कि आपकी CT Value इतनी है। तो CT Value से आपको क्या पता चलेगा कि आपका जो सैंपल लिया गया है उसमें वायरस का लोड कितना है। सीवीआरटी बिल्कुल भी पता नहीं चलेगी। यहाँ पर आप नेगेटिव या पॉजिटिव, यही चीज़ बस आपको कंफर्म होगी, ये पता नहीं चलेगा कि आपको कितने परसेंट लंग्स इन्फेक्शन हुआ है। तो अभी इंडिया में एट प्रेजेंट में जो C T R T P C R करवाया जा रहा है एज कंपेयर टू एंटीजन, जो रैपिड एंटीजन टेस्ट हो रहा है उसके कंपेयर में ज़्यादा अच्छे रिजल्ट शो कर रहा है। बट इसके लिए क्या है कि यदि आपका सैंपल लिया जाता है तो RT PCR की रिपोर्ट है चौबीस से अड़तालीस घंटों के बाद आती है आफ्टर कलेक्शन ऑफ सैंपल। और जो यहाँ पर CT Value है ये आपके सैंपल पर भी डिपेंड करती है कि आपका सैंपल कब लिया गया, किस तरीके से स्टोर किया गया, सही तरीके से लिया गया है नहीं, ये सभी चीज़ें भी CT Value को है जो अफेक्ट कर सकती हैं। तो जो नॉर्मल आपको याद रखना है मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग कि CT Value क्या है, साइकिल थ्रेसो साइकिल थ्रेशोल्ड। तो इसको किस तरीके से काउंट किया जाता है कि हमारे पास क्या है, डीएनए टू आरएनए कन्वर्ट करना आता है, बट आरएनए को डीएनए में कन्वर्ट नहीं की करना आता है। तो पहले जो डीएनए है ह्यूमन बॉडी में उसको आरएनए में कन्वर्ट किया जाता है। जो हमारी ह्यूमन बॉडी का डीएनए आरएनए में कन्वर्ट किया गया, उसी आरएनए को अगेन डीएनए में कन्वर्ट किया गया। तो जब उस आरएनए को डीएनए में कन्वर्ट किया गया तो हमारी बॉडी ये नहीं पहचानेगी कि ये कौन सा आरएनए है या फिर डीएनए मटेरियल है, बाहर का है अंदर का। तो वो प्रोसेस कहलाएगी रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन। तो इसी रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन में कितनी साइकिल हैं जो यूज़ की जाएंगी इस वायरल लोड को कंफर्म करने के लिए, तो वैल्यू क्या कहलाती है, साइकिल थ्रेशोल्ड वैल्यू और CT Value in RT PCR। तो यदि आपकी CT Value RT PCR test आपने करवाया पैंतीस से कम आती है, that means you are positive according to ICMR ने वैल्यू है जो रखी है। अलग अलग लैब की अलग अलग वैल्यू है, बट आपकी कट ऑफ है जो आपको बता दी जाएगी कि यदि किसी लैब ने कहा कि हमारी जो CT Value है फोर्टी है, उन लैब वालों ने कहा कि हमारे यहाँ जो CT Value रखी गई है चालीस है, मतलब बिलो फोर्टी यदि आपकी वैल्यू आती है, बट जो मोस्टली लैब है वो थर्टी टू और थर्टी फाइव को ही यूज़ कर रहे हैं अभी रिसेंट में। तो यदि आपकी CT Value पैंतीस से कम आती है that means you are Covid positive. But आपको ये नहीं मानना है कि आपको कितनी सीवीआरटी है, क्योंकि सीवीआरटी आपको CT scan, H R C T scan, chest scanning से पता चलेगा। ये ओनली वायरल लोड का पता बताएगा कि आपको वायरस है या नहीं। तो यहाँ पर ये हो गया। तो अभी रिसेंट में जो एक मेडिसिन आई हुई है रेमडेसिविर, रेमडेसिविर बहुत ज़्यादा मार्केट में अवेलेबल नहीं है। अब उसके बाद जो ब्लैक फंगस फैला है उसके लिए एंटी फंगल मेडिसिन की शॉर्टेज भी हो गई है बहुत ज़्यादा। तो जो यहाँ पर बात कर रहे हैं हम कि Ct Value और जो साइकिल थ्रेशोल्ड है किस तरीके से चेक होगा, राइट है, तो आपको समझ में आ गया होगा। यहाँ पर आप एक इमेज के थ्रू भी समझ सकते हैं कि यदि जो सैंपल लिया गया, साइकिल थ्रेशोल्ड वैल्यू ए रहेगी यहाँ पर कि यदि आपका थ्रेशोल्ड का मतलब है कि कोई भी चीज़ सो हो गई है, आपने जितने ज़्यादा बार कोई भी मशीन को घुमाया, जितनी ज़्यादा साइकिलिंग है जो रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन की प्रोसेस की गई, तो कितनी बार रिवर्स ट्रांसक्रिप्शन की प्रोसेस की गई जिससे आपको जो आरएनए है वो डिटेक्ट हुआ है, तो वो प्रोसेस कहलाएगी। यहाँ पर Ct Value शो करेगी यदि आपका सैंपल दिया गया और ये सैंपल इस थ्रेशोल्ड वैल्यू से कितना नीचे आता है, 35 से नीचे आता है, that means you are positive. यदि इसके ऊपर जाता है मतलब कि आप नेगेटिव हैं। तो यहाँ पर Ct Value इस तरीके से यहाँ पर आपको पता चलेगी। तो बात करते हैं हम Ct Value की जो मेजरिंग की जाती है, वही मैंने आपको बताया कि number of cycles needed in the RT PCR test to amplify viral RNA. तो आरएनए वायरस को डिटेक्ट करने के लिए नंबर ऑफ साइकिल्स यूज़ की जाती हैं। जो आरएनए, जो डीएनए को आरएनए में कन्वर्ट किया गया, देन उस अगेन आरएनए को डीएनए में कन्वर्ट किया गया, सेम थिंग। तो यहाँ पर यदि आपका Ct Value बिलो 29 है, 29 से कम है, दैट मीन्स आपके जो बॉडी में वायरस क्या है, बहुत ही ज़्यादा है, हाई वायरल लोड है। क्या है, हाई वायरल लोड है। तो यदि Ct Value आपकी 30 से 37 आती है, that means moderate amount of viral load है। मोर देन 38 टू 40 आती है, इसका मतलब है कि आपको मिनिमम वायरल लोड है। तो आपकी जो Ct Value है, नॉर्मल Ct Value की बात करें हम तो 40 के ऊपर जाती है, दैट मीन्स आप पॉजिटिव नहीं है, नेगेटिव हैं। और यदि बिलो 35 जाती है मतलब कि आप पॉजिटिव हैं। तो यहाँ पर हाई वायरल लोड का मतलब होता है कि पेशेंट बहुत ही ज़्यादा इन्फेक्शियस है। तो अकॉर्डिंग टू आईसीएमआर के कहा गया है कि जब पेशेंट का जो वायरल लोड है, Ct Value है, मोर देन 29 तक जाती है, तो इससे क्या पता कर सकते हैं हम कि उस पेशेंट को बहुत ज़्यादा सीवियरिटी है। तो ऐसे केस में क्या किया जाता है, फिर सीटी स्कैनिंग या फिर एक्सरे करके कंफर्म किया जाता है कि कितने परसेंट आपके लंग्स तक इन्फेक्शन पहुंच चुका है। तो आपको ये तीनों वैल्यू याद रखना है कि Ct Value क्या है। यदि आपका जो RT PCR test होता है उसमें आपकी Ct Value कितनी आती है, 35 से कम, दैट मीन्स आपको इन्फेक्शन है। यदि आपकी Ct Value 29 या फिर उससे कम आती है, दैट मीन्स आपको हाई वायरल लोड है।
जितनी कम Ct Value उतना ज़्यादा इन्फेक्शन। आई थिंक आपको ये चीज़ समझ में आ गई होगी। शॉर्ट फॉर्म में कहें कि जितनी कम रहेगी आपकी Ct Value आपको उतना ज़्यादा हाई वायरल लोड है बॉडी में। बट ये हाई वायरल लोड है तो इससे भी आपको डरने की ज़रूरत बिल्कुल भी नहीं है, क्योंकि हाई वायरल लोड से ये पता चलता है कि आपको वायरल, जो वायरल लोड है कितना ज़्यादा है, तो वो होस्ट की बॉडी पर, इम्यूनिटी पर भी डिपेंड करता है। यदि आपको कोई और कोमॉर्बिड कंडीशन है, डायबिटीज़ है, ब्लड शुगर प्रॉब्लम है, तब आपको बहुत ही ज़्यादा सतर्क रहने की ज़रूरत है। बट जिनकी इम्यूनिटी स्ट्रॉन्ग है, स्ट्रॉन्ग लोग हैं, तो यदि उनका जो Ct Value है वो कम भी आती है, जितनी कम Ct Value उतनी ज़्यादा वायरल लोड, तब भी उनके ठीक हो सकते हैं वो लोग। बट जब आपकी Ct Value का पता चलता है देन आपको डॉक्टर डायरेक्टली ये नहीं कह सकते हैं कि आप जाइए और अपना CT Scan करवाइए। फिर वो डॉक्टर के चेक करने पर डिपेंड करता है कि आपको किस तरीके का पहले एक्सरे करवाएं कि सीटी स्कैनिंग करवाएं, क्योंकि अभी रिसेंट में डॉक्टर रणदीप गुलेरिया ने भी कहा था कि या तो आप एक बार सीटी स्कैनिंग करवा लें, एच आर सी टी करवा लें, या फिर आप लोग 300 बार एक्सरे करवा लें, चेस्ट एक्सरे, तो सेम रेडिएशन आप पर इफेक्ट करेगा। तो यहाँ पर हमने बात कर ली कि RT PCR में Ct Value क्या है। तो आपको सिंपल फॉर्म में याद रखना है कि जितना ज़्यादा, सॉरी, जितना कम Ct Value उतना ज़्यादा वायरल लोड। तो यहाँ पर Ct Value के बारे में एक चीज़ और हम जानते हैं कि Ct Value in RT PCR depend on host respond, कि होस्ट है जो पेशेंट है उसके रिस्पॉन्ड पे डिपेंड करती है सीटी RT PCR की वैल्यू, कि आप किस तरीके से RT PCR जो आपका सैंपल लिया गया, जो वैल्यू आई है, किस तरीके से रिस्पॉन्स देते हैं। यदि आपको कोई कोमॉर्बिड कंडीशन है, वीक इम्यून रिस्पॉन्स है आपका, या फिर आप एच आई वी पॉजिटिव है, इम्यूनोसप्रेसिव कोई मेडिसिन आप ले रहे हैं, तब आपको केयरफुल होने की ज़रूरत है। Ct Value shows the viral load of patient. तो Ct Value क्या शो कर रही है कि पेशेंट का जो सैंपल लिया गया उसमें वायरस का लोड कितना है। ये सीवियरिटी ऑफ इन्फेक्शन को कंफर्म नहीं करता है। यदि 35 से कम आपकी Ct Value आती है RT PCR में, that means you are positive. अब बात करते हैं एच आर सी टी score की, क्योंकि इसमें भी बहुत सारे लोग कंफ्यूज हैं। तो एच आर सी टी score है जो डिफरेंट है Ct Value से। Ct Value का मतलब होता है साइकिल थ्रेशोल्ड, जो डीएनए जो प्रोसेस कन्वर्ट करने की की गई तो वो साइकिलिंग करवाई जाती है, तो वो क्या है, Ct Value बता रहा है। बट CT Scan है जो डिफरेंट है, सीटी स्कोर अलग है। Ct Value और स्कोर दोनों डिफरेंट थिंग है। Ct Value है जो अलग है, जो RT PCR में पता की जाएगी। हम बात करेंगे एच आर सी टी score और सीटी स्कोर की, जो कि कोविड नाइन्टीन पेशेंट में अभी बहुत ही ज़्यादा यूज़ की जा रही है। ये पहले भी लंग्स में कोई इन्फेक्शन है, चेस्ट इंजरी हुई हो, ट्यूबरक्लोसिस हुआ हो, पल्मोनरी टीबी हुई हो, या फिर लंग्स में एब्सेस फॉर्मेशन हुआ हो, तो उन सभी के लिए करवाया जाता था एच आर सी टी। बट अभी प्रेजेंट की बात की जाए तो H R C T COVID nineteen के पेशेंट में भी यूज़ किया जा रहा है। तो इसका मेन काम है कि लंग्स में कितना इन्फेक्शन है उसको फाइंड आउट करने के लिए एच आर सी टी करवाई जाती है। तो H R C T direct नहीं करवाना चाहिए, जब आपको फाइव डेज़ तक का इन्फेक्शन हो चुका हो तब आप लोग एच आर सी टी करवाएं, नहीं क्योंकि जो स्टार्टिंग के फाइव डेज़ होते हैं उस टाइम तक आपका जो कोविड नाइन्टीन वायरस है गले तक ही रहेगा। आफ्टर सिक्स फाइव फिफ्थ और सिक्स डेज लंग्स में एंटर करेगा। तो आफ्टर फाइव डेज़ के बाद ही आपको जो इन्फेक्शन के साइन आ रहे हैं तो पाँच से छः दिन के बाद ही एच आर सी टी करवाएं, क्योंकि यदि उसके पहले करवाते हैं तो ये सही रिजल्ट शो नहीं करेगा। तो यहाँ पर H R C T scanning का मतलब ये नहीं होता कि इतने स्कोर आपके आए तो आपके लंग्स इतने ज़्यादा डैमेज हो गए। इससे ओनली पता चलेगा कि आपके लंग्स में कितने परसेंट इन्फेक्शन है, राइट। तो यहाँ पर percentage of lungs involvement as per lobe, तो यदि जीरो आता है आपका H R C T score that means normal है आप। यहाँ पर ये देखिए, इससे भी आप समझ सकते हैं क्योंकि हमारी ह्यूमन बॉडी में टोटल टू लंग्स रहेंगे, तो राइट लंग में तीन लोब रहते हैं, लेफ्ट लंग में टू, तो टोटल मिला के कितने पांच लोब हो गए। तो इन पांच लोब को मिला के जो स्कोरिंग दी जाती है, पांच लोब हैं, एक दो तीन चार पाँच, one two three four five, five point यहाँ पर यूज़ किए गए। वन पॉइंट कब दिया जाएगा, लेस देन जब कितना इन्फेक्शन हो, फाइव परसेंट एबनॉर्मेलिटी प्रेजेंट हो। यहाँ पर ये देखिए आप, तो एक स्कोर दिया जाएगा यदि आपको पाँच परसेंट इन्फेक्शन है एक लोब में या फिर किसी भी लोब में, five to twenty five percent infection है तब दो स्कोर दिए जाएंगे, पच्चीस से पचास परसेंट इन्फेक्शन है जब तीन दे दिए जाएंगे, पचास से पचहत्तर है तो चार, मोर देन सेवेंटी फाइव है तो फाइव। तो यदि आपका पेशेंट का स्कोर कितना आता है, मोर देन एट आता है, सॉरी लेस देन एट आता है, दैट मीन्स आपको माइल्ड इन्फेक्शन है। जब नौ से पंद्रह आता है तो moderate, more than fifteen means severe. तो यहाँ पर जो सीवियरिटी है, ये स्कोरिंग है आपकी, ये नहीं कह सकती कि आपके लंग्स इतने डैमेज हुए हैं। ये स्कोरिंग आपको ये बताएगी कि आपके लंग्स में कितना परसेंट इन्फेक्शन हुआ है, क्योंकि अभी नब्बे नब्बे परसेंट लंग्स इन्फेक्टेड लोग भी ठीक होते जा रहे हैं। जो डेथ हो रही हैं या तो उनको टाइम पर ट्रीटमेंट नहीं मिल पा रहा है या फिर ट्रीटमेंट डिले हो रहा है उनका इस कारण से। और अभी हमारे इंडिया में इतनी सुविधाएं भी नहीं हैं कि जो इवन डॉक्टर्स हैं, नर्सेस हैं, उनके ट्रीटमेंट के लिए तक जो इवन गवर्नमेंट में अपनी सालों से सेवा दे रहे हैं उनको भी प्रॉपर ट्रीटमेंट हमारी सरकार प्रोवाइड नहीं करवा पा रही है। तो आई होप आपके लिए H R C T scoring समझ में आ गई हो। तो Ct Value जितनी कम इन्फेक्शन उतना ज़्यादा, H R C T scoring जितनी ज़्यादा उतना ज़्यादा इन्फेक्शन। तो ये दो चीज़ें आप लोग क्लियर कर लें, सेम थिंग है, बिल्कुल भी नहीं है। तो यहाँ पर हमने पढ़ लिया कि पांचों लोब को यहाँ पर काउंट किया जाएगा, पर लोब फाइव परसेंट फाइव परसेंट के हिसाब से यहाँ पर काउंट किया जाएगा। यहाँ पर भी आप देख सकते हैं एक पॉइंट दिया जाएगा, दो तीन चार पाँच। यदि आपको पाँच पॉइंट दिए गए मतलब आपके सेवेंटी फाइव परसेंट ऑफ लोग इन्फेक्टेड हैं, पाँच लोग पच्चीस स्कोर। तो इस तरीके से भी आप इस स्कोरिंग को याद रख सकते हैं। तो आई होप आपके लिए इस वीडियो के थ्रू मेरी पूरी कोशिश रही कि आपको किस तरीके से समझाया जाए कि आप लोग का RT P C R में जो वैल्यू होती है, Ct Value और सीटी स्कैनिंग, ये दोनों चीज़ें डिफरेंट हैं। तो guys thank you for watching us, bye bye. Next video में हम फिर मिलेंगे।